आव्यूह, एक आव्यूह है एक माइनस एक एक, दो एक माइनस तीन, एक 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 का व्युत्क्रम आव्यूह ज्ञात कीजिए तथा इसकी सहायता से निम्नलिखित समीकरण निकाय का हल कीजिए। यह हमें एक समीकरण निकाय मिला है, इसका हमें हल व्युत्क्रम आव्यूह ज्ञात करके ज्ञात करना है। अब यहाँ जो हमें आव्यूह मिला है इसे हम आव्यूह ए मान लेते हैं, अर्थात यहाँ हमारा ए हो गया जो दिया गया आव्यूह है। तो हमें व्युत्क्रम ज्ञात करने के लिए पहले सारणिक ए का मान ज्ञात करना होगा, क्योंकि ए इनवर्स का अस्तित्व तभी होता है जबकि ए के जो संगत सारणिक है उसका मान शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। अर्थात डिटर्मिनेंट ए का मान हम ज्ञात करते हैं। तो डिटर्मिनेंट ए ये एक तीन इंटू तीन के क्रम का डिटर्मिनेंट है, सारणिक है, मान ज्ञात किया तो एक किससे गुणा होगा, एक इंटू एक माइनस एक इंटू माइनस तीन, तो ये हो गया एक इंटू एक प्लस तीन के। अब यहां माइनस पहले से है तो यहां प्लस का एक आ गया, किससे गुणा होगा, दो इंटू एक अर्थात दो माइनस एक इंटू माइनस तीन, तो ये हो गया प्लस का तीन। अब प्लस एक, ये वाला एक किससे गुणा होगा, दो इंटू एक अर्थात दो, ये दो आ गया, माइनस एक इंटू एक, दो माइनस एक हो गया। कैलकुलेट किया तो मान आ गया चार प्लस पांच प्लस एक, जो कि दस होता है। अर्थात डिटर्मिनेंट ए का मान शून्य के बराबर नहीं है, ए इनवर्स का अस्तित्व है। अब हम जो ये सारणिक ए माना है, क्योंकि हमें इनवर्स ज्ञात करना है तो हमें एडजॉइंट ज्ञात करना होगा। तरीका क्या रहेगा, हम पहले उपसारणिक निकालेंगे, उपसारणिक को चिन्ह देके हम सहखंड निकालेंगे, सहखंडों का हम एक आव्यूह बनाएंगे, उसको ट्रांसपोज करेंगे और एडजॉइंट ए ज्ञात करेंगे। तो हम पहले उपसारणिक ज्ञात करते हैं। तो उपसारणिक ए वन वन क्या हो जाएगा, उपसारणिक निकालना हम पहले कई प्रश्नों में निकाल चुके हैं। जैसे हम उपसारणिक निकालें एक के लिए, इस एक के लिए, तो इसका उपसारणिक क्या होगा, डिटर्मिनेंट जिसमें एक माइनस तीन एक एक ये होगा, अर्थात ए वन वन का मान हो गया एक माइनस तीन एक एक। कैलकुलेट किया ये मान तो एक प्लस तीन अर्थात चार आ गया। इसी प्रकार ए वन टू हमारा पांच आता है, ए वन थ्री एक आता है, ए टू वन माइनस दो, A two two zero, A two three दो, ए थ्री वन दो, ए थ्री टू माइनस पांच और ए थ्री थ्री तीन के बराबर हमने प्राप्त कर लिया। अब हमें उचित इन्हें चिन्ह देके सहखंड ज्ञात करना है। तो हमारी स्कीम क्या होती है, तीन इंटू तीन के क्रम के सारणिक के लिए हमें किस प्रकार से चिन्ह देना होता है, plus minus plus, minus plus minus, plus minus plus. अर्थात ए वन वन को हमें ऐसा का ऐसा लेना है, ए वन टू का चिन्ह बदलेगा, ए वन थ्री हमारा ऐसा का ऐसा रहेगा, ए टू वन का चिन्ह बदलेगा, ए टू टू वैसा का वैसा ही रहेगा, ए टू थ्री का चिन्ह बदलेगा, ए थ्री वन वैसा का वैसा ही रहेगा, ए थ्री टू उसका माइनस होना है तो चिन्ह बदलेगा और ए थ्री थ्री हमारा वैसा का वैसा ही रहेगा। तो हम सहखंड निकालते हैं इन चिन्हों को देके। हमने सहखंड प्राप्त किए, एफ वन वन है चार, एफ वन टू माइनस पांच, एफ वन थ्री एक, एफ टू वन है दो, F two two zero, F two three minus दो, एफ थ्री वन दो, एफ थ्री टू पांच और एफ थ्री थ्री का मान है तीन। अब हम एडजॉइंट ज्ञात करते हैं। तो एडजॉइंट ज्ञात करने के लिए हमारा एडजॉइंट बराबर हो जाएगा, एक सारणिक बनाया जिसमें हमने पहली पंक्ति में लिख दिया चार माइनस पाँच एक, तो चार माइनस पाँच एक, दूसरी पंक्ति में आ गया दो जीरो माइनस दो, दो जीरो माइनस दो, तीसरी पंक्ति में जो सेकंड हमने प्राप्त किए हैं दो पाँच तीन, ये तीसरी पंक्ति आ गई दो पाँच तीन। इसका हमने ट्रांसपोज करना है, परिवर्त मैट्रिक्स ज्ञात करना है, अर्थात हमें इसमें पंक्तियों को स्तंभ में बदलना है, स्तंभ को पंक्तियों में बदलना है। तो चार माइनस पांच एक, यहां पंक्ति है, यहां स्तंभ बन गया। दो जीरो माइनस दो, इसको हमने स्तंभ में बदला तो दो जीरो माइनस दो। तीसरी पंक्ति है दो पांच तीन, इसको हमने स्तंभ में बदल दिया दो पांच तीन, ये हमारा एडजॉइंट ए हो गया। अर्थात ए इनवर्स हम ज्ञात कर सकते हैं, एडजॉइंट ए बटा डिटर्मिनेंट ए, डिटर्मिनेंट ए का मान हमारा दस है, इसलिए एक बटा दस इंटू ये आव्यूह, ये हमारा ए इनवर्स आ गया। अब हम प्रश्न के दूसरे हिस्से को देखते हैं। तो यहाँ प्रश्न के दूसरे हिस्से में हमें समीकरण निकाय को हल करना है। यहाँ हमें समीकरण निकाय मिला है इस रूप में। तो यहाँ देखो, पहले हमें राइट हैंड साइड को सरल कर लेना चाहिए। राइट हैंड साइड को सरल करेंगे तो एक बटा दो यहाँ इस आव्यूह के प्रत्येक अवयव से गुणा होगा राइट हैंड साइड में। लेफ्ट हैंड साइड में देखें तो ये आव्यूह की जो फर्स्ट पंक्ति है ये एक्स वाई जेड इन संगत अवयवों से गुणा होगी। इसी प्रकार से दूसरी पंक्ति इस स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा होगी और तीसरी पंक्ति संगत अवयवों से इस स्तंभ के गुणा होगी। तो लेफ्ट हैंड साइड तो हमारा क्या हो गया, एक गुणा हुआ x से तो x आ गया, जीरो वाई से गुणा हुआ तो जीरो ही रहेगा, एक गुणा होगा z से तो प्लस का z आ गया। अब दो गुणा दूसरी पंक्ति लेते हैं तो दो गुणा x दो x प्लस एक गुणा y प्लस का y, जीरो जब z से गुणा होगा तो जीरो हो गया। अब एक गुणा हुआ z से x से तो x आ गया, प्लस एक गुणा हुआ y से तो प्लस का y आ गया, एक गुणा हुआ z से तो प्लस का z आ गया। राइट हैंड साइड देखते हैं, एक बटा दो का यहां प्रत्येक अवयव से गुणा होना तो y आ गया और दो इस दो से गुणा हुआ तो चार आ गया, संगत अवयव जुड़ रहे हैं तो y प्लस चार हमने प्राप्त कर लिया। अब एक बटा दो जब छह z से गुणा हुआ तो तीन z आया और यहां दो गुणा जीरो है तो प्लस का जीरो ही रहेगा, अर्थात यहां पर हमने तीन z प्राप्त कर लिया। एक बटा दो जीरो से गुणा हुआ जीरो प्लस दो गुणा एक अर्थात दो, तो यहां इस प्रकार से दो आ गया। अब हमको संगत अवयवों को, क्योंकि दो आव्यूह हैं, बराबर आव्यूह हैं, तो संगत अवयव समान होंगे, अर्थात हमने तीन समीकरण प्राप्त कर लिए। पहला तो हमारा हो गया x प्लस z बराबर है y प्लस चार, जो हमें देता है x माइनस y प्लस z बराबर है चार। दूसरा समीकरण है दो x प्लस y बराबर तीन z, जो हमें देता है x प्लस y माइनस तीन z बराबर जीरो। और तीसरा समीकरण है x प्लस y प्लस z बराबर है दो। तो हमने तीन समीकरण प्राप्त कर लिए जिन्हें हम अब आव्यूह रूप में लिखते हैं। तो आव्यूह रूप में लिखने पर हमें पहले समीकरण की जो x वाई z के गुणांक हैं वो पहली पंक्ति देते हैं। यहाँ x वाई z के गुणांक क्या है, एक माइनस एक एक, तो एक माइनस एक एक, ये हमारी पहली पंक्ति हो गई। दूसरे समीकरण में गुणांक देखते हैं, दो एक माइनस तीन, तो दो एक माइनस तीन, ये हमारी दूसरी पंक्ति हो गई। और तीसरे समीकरण में हम देखते हैं कि एक्स वाई जेड के गुणांक हैं एक एक एक, तो एक एक एक, ये हमारा तीसरी पंक्ति हो गया, ये हमारी तीसरी पंक्ति हो गई आव्यूह की। एक्स आव्यूह जो है वो एक्स वाई जेड का होता है, तो ये एक स्तंभ आव्यूह बना लिया। राइट हैंड साइड में हमें एक आव्यूह मिला है जो कि अचर पदों का होगा चार जीरो दो, तो ये चार जीरो दो हमने यहां लिख दिए, अर्थात ये ए एक्स बराबर बी का रूप है। तो ए एक्स बराबर बी, जहां एक्स बराबर होगा ए इनवर्स बी के, एक्स ए इनवर्स बी है। ए इनवर्स हम ज्ञात कर चुके हैं, हमने ए इनवर्स का मान रख दिया एक बटा दस इंटू ये आव्यूह, बी हमारा है चार जीरो दो, अब हमें दो आव्यूह को गुणा करना है, तो तरीका क्या रहेगा, पहली पंक्ति और स्तंभ, ये एक ही स्तंभ है, इसके संगत अवयवों से हमने गुणा किया, एक बटा दस बाहर, ये हमने ऐसा का ऐसा रहने दिया, तो चार गुणा चार अर्थात सोलह प्लस दो गुणा जीरो अर्थात जीरो प्लस दो गुणा दो अर्थात चार। अब मैं दूसरी पंक्ति के अवयवों को हमें इस स्तंभ के संगत अवयवों से गुणा करना है, तो माइनस पाँच गुणा चार माइनस का बीस प्लस जीरो गुणा जीरो तो प्लस का जीरो प्लस पाँच गुणा दो अर्थात दस। अब तीसरी पंक्ति ली तो एक गुणा चार चार आ गया, प्लस दो गुणा जीरो तो प्लस का जीरो आ गया, तीन गुणा दो अर्थात प्लस का छह। कैलकुलेट किया तो ये मान आ गया एक बटा दस। आव्यूह में अवयव हैं बीस माइनस दस दस। एक बटा दस से आव्यूह के प्रत्येक अवयव को अब हम गुणा करेंगे और x का मान हम जानते हैं कि एक्स वाई जेड होता है। ये हमने हमारा आव्यूह x जो है वो है एक्स वाई जेड, इसलिए एक्स वाई जेड का मान हो गया दो माइनस एक एक। हमने कैसे प्राप्त किया, एक बटा दस को इस आव्यूह के प्रत्येक अवयव से गुणा कर दिया, दो माइनस एक एक, ये हमने आव्यूह राइट हैंड साइड में प्राप्त किया। दो आव्यूह समान होते हैं यदि उनके संगत अवयव भी समान हों, अर्थात x का मान तो हो गया दो, y का मान कितना हो गया माइनस एक, z का मान हो गया एक। ये हमारा दिए गए समीकरण निकाय का अभिष्ट हल है।